जैसा कि आप जानते हैं, अभी-अभी हमारे प्यारे भारतवर्ष के 15वें राष्ट्रपति के रूप में द्रौपदी मुर्मू जी ने जीत हासिल करी है और अभी आने वाले समय में हर एक एग्जाम में, हर एक एग्जाम में भारत के राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इस, इस क्लास में हम लोग पूरे तरीके से राष्ट्रपति से संबंधित सारे के सारे फैक्ट को डिस्कस कर लेंगे और इसके बाद आपसे एक भी क्वेश्चन राष्ट्रपति से नहीं छूटेगा। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha halt 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में परीक्षा हॉल्ट 247 को शेयर कीजिएगा। तो चलिए समय नहीं गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा और अगर आपको इसके पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आपको परीक्षा हॉल्ट 247 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा। जैसा कि मैंने आपको कहा, इसके पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए परीक्षा हॉल्ट 247 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, जिससे कि आप रिवाइज करने के लिए इस नोट्स का यूज कर सके। देखिए, अगर हम भारत के राष्ट्रपति को पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें जानना होगा भारत का राष्ट्रपति जो है, president of India, किस सेक्शन के अंतर्गत, किस भाग के अंतर्गत हम इसे पढ़ेंगे। तो यहां पर हम पढ़ेंगे कार्यपालिका यानी कि द एग्जीक्यूटिव. क्या भारतीय संविधान या फिर उसका द एग्जीक्यूटिव. हम लोग जानते हैं कार्यपालिका के बारे में, हम जानते हैं विधायिका के बारे में, हम लोग को पता है न्यायपालिका। देखिए, विधायिका का काम होता है किसी भी विधि, नियम, कानून को बनाने का। क्या विधायिका का काम होता है किसी भी नियम, विधि, कानून, इन सबको बनाने का। और कार्यपालिका क्या करता है, उन बने हुए नियम पर, उन बने हुए कानून, उन बने हुए विधि पर विचार विमर्श करने का। अगर वो नियम कानून सब सही है तो वो कार्यपालिका क्या करता है, उस कानून, नियम, अधिनियम, विधि को लागू करने का काम करता है, एग्जीक्यूट करने का काम करता है। जब वो कानून, जब वो कानून बन करके तैयार हो जाता है, लागू हो जाता है पूरे तरीके से, अब इस कानून में किसी भी प्रकार का अगर इंटरफेयर होता है या फिर उसका मिसयूज होता है तो हम किसके पास जाते हैं, न्यायपालिका के पास। किसके पास जाते हैं, न्यायपालिका के पास। तो हम लोग इसको शॉर्ट में अभी समझ लिए, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो देखिए, कार्यपालिका के अंतर्गत हम अगर देखेंगे तो एक होता है संघ की कार्यपालिका यानी कि central executive system, union executive, और एक होता है स्टेट एग्जीक्यूटिव, राज्य की कार्यपालिका। देखिए, संघ की कार्यपालिका का जो कहा जाता है कि संघ की कार्यपालिका, जो कार्यपालिका है संघ का, केंद्र का, तो उसमें सबसे हेड, सबसे मेन कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। कौन? राष्ट्रपति होता है। देखिए, ये नाम मात्र का होता है, ये हम लोग जानते हैं, लेकिन राष्ट्रपति ही संघ की कार्यपालिका का हेड होता है, अध्यक्ष होता है। ठीक है, ये बात आप लोग जानते होंगे। अच्छा, संघ की कार्यपालिका जो है किन किन लोगों से मिलकर के बनी होती, किन किन पद इसमें जो है, तो आप जानते हैं राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, और राष्ट्रपति को असिस्ट करने के लिए, राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति, और प्रधानमंत्री के कहने पर मंत्री परिषद की भी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा करी जाती है प्रधानमंत्री के सलाह पर। तो सब कुछ हम लोग बात करेंगे, जैसे जैसे हमारा क्लास आगे चलेगा तो सब पर बात करेंगे। तो प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद होता है और एक होता है महान्यायवादी, तो इन सब के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन आज हम लोग स्पेशली राष्ट्रपति पर चर्चा करेंगे। अच्छा, अगर राज्य की कार्यपालिका की बात करें तो राज्य की कार्यपालिका में राज्य विधानमंडल के अंतर्गत आप जानते होंगे विधानसभा होता है, विधान परिषद होता है, उसमें जो हेड होता है राज्य की कार्यपालिका का तो वो नाम मात्र का कौन होता है? राज्यपाल। जैसे संघ में राष्ट्रपति वैसे राज्य में राज्यपाल। और जैसे संघ में राष्ट्रपति को असिस्ट करने के लिए, सलाह देने के लिए उनको एक प्रधानमंत्री है, तो उसी प्रकार से यहाँ मुख्यमंत्री है और मुख्यमंत्री, और इसी प्रकार से यहाँ मंत्रिपरिषद है। महान्यायवादी जिस प्रकार से संघ में है उसी प्रकार से राज्य में महाधिवक्ता होता है, तो ये आप लोग जानते होंगे। तो देखिए यहाँ पर राष्ट्रपति कार्यपालिका आप लोगों ने समझ लिया होगा कि कार्यपालिका क्या होता है, द एग्जीक्यूटिव क्या होता है, ठीक है, कार्यपालिका का काम क्या होता है और कार्यपालिका का हेड कौन होता है, अध्यक्ष कौन होता है, तो ये होता है आपका राष्ट्रपति। कौन? राष्ट्रपति, द president of India, ठीक है, कार्यपालिका का अध्यक्ष। देखिए भारतीय संविधान के भाग पांच, भाग एक में आप लोग जानते होंगे भारतीय संविधान के भाग एक, जो भारतीय संविधान के भाग एक में किसकी बात होती है? संघ और उसके राज्य क्षेत्र यानी यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज। भाग दो में सिटीजनशिप, नागरिकता के बारे में बात होता है। भाग तीन में फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकार के बारे में बात होता है। भाग चार में डीपीएसपी यानी कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो स्टेट पॉलिसी है यानी कि राज्य के नीति निदेशक तत्व होता है। भाग चार क में मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज होता है। और भाग पांच में आता है आपका संघ। क्या आता है? भाग पांच में आपका आता है संघ। और भाग पांच के अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक, याद रखिएगा यह भी पूछ लिया जाता है कि भाग पांच यानी कि संघ वाला जो जिस विषय पर बात होता है यानी कि फेडरल या फिर यूनियन के बारे में जिस जिस भाग में बात होता है, भाग पांच के अनुच्छेद बावन से लेकर अठहत्तर तक में संघ की कार्यपालिका का वर्णन है। बावन से लेकर अठहत्तर तक में संघ की कार्यपालिका का वर्णन है, याद रखिएगा बावन से अठहत्तर तक संघ की कार्यपालिका का वर्णन है। याद हो गया, संघ की कार्यपालिका यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव की बात होती है बावन से लेकर अठहत्तर तक, और राष्ट्रपति की बात कब से कब तक होती है तो उसको भी देखेंगे। लेकिन चलिए भारत के राष्ट्रपति, और जिस तरह से आप जानते हैं अभी द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति का चुनाव इन्होंने जीत लिया है। तो सबसे पहले हम लोग द्रौपदी मुर्मू आगे आने वाले समय में जो भी एग्जाम्स होंगे इनसे सवाल बनेंगे तो इसको भी देख लेते हैं। तो Droupadi Murmu fifteenth president of India, पंद्रहवीं राष्ट्रपति भारतवर्ष की, भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति। और अब से पूछा जाएगा, देखिए अब यह भी पूछा जा सकता है कि चौदहवीं नंबर की राष्ट्र चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति भारत के कौन है, तो आपको बताना होगा श्री रामनाथ कोविंद जी, ठीक है, श्री रामनाथ कोविंद जी। और इससे पहले तेरहवें नंबर के प्रणब मुखर्जी, ठीक है, तेरहवें नंबर के कौन, तो प्रणब मुखर्जी। तो ये सब बात आपको याद रखनी चाहिए। अब देखिए क्या कहता है कि द्रौपदी मुर्मू पंद्रहवीं, द्रौपदी मुर्मू जो है ये पंद्रहवीं नंबर की भारत की राष्ट्रपति है, लेकिन यहां पर क्या इंपॉर्टेंट है कि ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है। क्या?
भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है। तो बताइए पहली महिला राष्ट्रपति कौन है, ये भी पूछा जा सकता है कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है। तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति जो है वो आप जानते होंगे श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। क्या? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी, जो कि बारहवें नंबर की राष्ट्रपति थी, ठीक है, बारहवें नंबर की यानी कि ट्वेल्थ president of India, Bharat की पहली महिला राष्ट्रपति श्री प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। और उनका कार्यकाल कब से कब तक का था? 2007 से 2012 तक का। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन में। और पंद्रहवीं नंबर की राष्ट्रपति 2022 में draupadi murmu बनी, ठीक है। अच्छा, इन यह जो है पहली महिला राष्ट्रपति किस, किस तरह से है? तो पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब एसटी पहली महिला राष्ट्रपति ये बनी है draupadi murmu. देखिए भारत के राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है इसका प्रक्रिया क्या है, सब पर हम लोग बात करेंगे। इसके वोट को कैसे काउंट किया जाता है, तो हम लोग जानते हैं कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में आम आदमी तो भाग नहीं लेता है। क्या आपने भाग लिया था? तो नहीं लिया था। आपने जिसे चुन करके अपने राज्य से, अपने विधानसभा क्षेत्र से, अपने लोकसभा क्षेत्र से आपने जिसे चुन करके भेजा है, ठीक है, अपने प्रतिनिधि के द्वारा इनका चुनाव होता है, ठीक है, इनका चुनाव होता है। तो, तो विधानसभा के सदस्य बहुत ज्यादा हैं, जो आपके लोकसभा के सदस्य थोड़ा कम है, तो उनका चुनाव कैसे होता है, उनके वोटों की गिनती कैसे होती है, उनके वोटों का जो असेसमेंट होता है वो कैसे होता है, उनके वोटों का वैल्यू कैसे दिखा जाता है, सबके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए यहां पर जो draupadi murmu के अगेंस्ट में जो चुनाव लड़े थे वो कौन थे? यशवंत सिन्हा जी। यशवंत सिन्हा, और उन्हें 208 वोट मात्र मिला और इसको इनको draupadi murmu जी को 540 वोट मिला है। और वैल्यू की बात करें तो टोटल वैल्यू जो है draupadi murmu को कितना, तीन लाख अठहत्तर हजार, तीन लाख अठहत्तर हजार टोटल वैल्यू वाला चुनाव मतलब वोट मिला है। ये हम लोग डिटेल में बात कर लेंगे, इतना आप याद मत रखिएगा, कोई बात नहीं। चलिए इनके बारे में बात करते हैं। draupadi murmu जी का जन्म कब हुआ था? draupadi murmu जी का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को, draupadi murmu जी का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को मयूरभंज उड़ीसा में हुआ था। कब? 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को उड़ीसा के मयूरभंज में draupadi murmu जी का जन्म हुआ था, ठीक है। और इन्होंने जो ग्रेजुएशन किया आर्ट्स स्ट्रीम के साथ, किस कॉलेज से? रमा देवी विमेंस कॉलेज भुवनेश्वर में, ठीक है। इनका कॉलेज, इनका शिक्षा अगर बात करें तो इन्होंने आर्ट्स से ग्रेजुएट किया, कहां से? रमा देवी विमेंस कॉलेज भुवनेश्वर से, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए पहली बार का कीर्तिमान इनका क्या है, तो ये पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति है, ठीक है, सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति ये बनी है, चौसठ साल छियालीस दिन में, ठीक है, सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति।
ये अपने गांव की पहली महिला हैं जो कि कॉलेज की पढ़ाई के लिए भुवनेश्वर गई, ठीक है। और इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत एक सरकारी शिक्षक, उड़ीसा में एक सरकारी शिक्षक के रूप में करी। फिर उन्होंने एक सरकारी क्लर्क, मतलब उड़ीसा के ही सिंचाई और बिजली विभाग में कनिष्ठ यानी कि जूनियर क्लर्क के रूप में इन्होंने काम किया, ठीक है। इस तरह से इनका जो कैरियर है इसका शुरुआत हुआ था। अगर इनके फैमिली के बारे में देखें तो इनके पति का नाम श्याम चरण मुर्मू था जो कि एक बैंक एम्प्लॉय थे और इनका देहांत 2014 में हो गया, ठीक है। इनका देहांत 2014 में हो गया था। अच्छा, इनके दो बेटे थे और दोनों बेटों का निधन बहुत ही दुखद है। और ये बहुत कहा जा सकता है कि, कि जो द्रौपदी मुर्मू जी के जब आप जीवनी देखिएगा या फिर आप इनके बायोग्राफी या फिर इनके जीवन पर जब आप एक नजर डालिएगा तो आपको पता चलेगा कि ये किस प्रकार की लेडी हैं, कितने दुख सहने के बाद ये जो इनका एक मानसिक क्षमता का आप अंदाजा लगा सकते हैं। इनके दो बेटे हैं जिन दोनों का निधन 25 साल और 21 साल की उम्र में हो गया। बेटी है इनकी एक इतिश्री मुर्मू जिनकी शादी हो चुकी है और ये भुवनेश्वर में अभी रह रही है। अगर द्रौपदी मुर्मू जी के पॉलिटिकल कैरियर के बारे में, राजनीतिक कैरियर के बारे में देखें तो सन उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने बीजेपी को ज्वाइन किया। उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने बीजेपी को ज्वाइन किया और इससे पहले ये उड़ीसा के सिंचाई तथा बिजली विभाग में इन्होंने कनिष्ठ यानी कि जूनियर सहायक के रूप में, असिस्टेंट के रूप में भी काम किया, सरकारी शिक्षक के रूप में भी इन्होंने काम किया और उन्नीस सौ सत्तानवे में ही ये जो है निर्वाचित हुई काउंसलर के रूप में और वाइस चेयरपर्सन बनी रायरंगपुर नगर पंचायत की। वाइस चेयरपर्सन बनी ये रायरंगपुर नगर पंचायत से उन्नीस सौ सत्तानवे में। अगर 2002 से 2000 से लेकर के 2009 तक की बात करें तो दो बार ये बीजेपी की एमएलए रही रायरंगपुर विधानसभा क्षेत्र से, ठीक है। 2000 से 2009 के बीच ये दो बार बीजेपी की एमएलए रही रायरंगपुर कंस्टिट्यूएंसी से, मतलब रायरंगपुर विधानसभा क्षेत्र से। 2000 से 2004 में ये नवीन पटनायक गवर्नमेंट गवर्नर में, नवीन पटनायक की सरकार में ये मंत्री भी रही हैं। याद रखिएगा 2000 से 2004 तक नवीन पटनायक सरकार के मतलब मंत्रिपरिषद में ये मंत्री भी रह चुकी हैं और 2006 से 2009 के बीच में ये प्रेसिडेंट रही हैं बीजेपी के शेड्यूल्ड ट्राइब यानी कि अनुसूचित जनजाति मोर्चा की, मतलब ये अध्यक्ष रही हैं, ठीक है। याद रखिएगा बीजेपी के शेड्यूल्ड ट्राइब मोर्चा की उड़ीसा की ये अध्यक्ष रह चुकी हैं 2006 से 2009 में, ठीक। 2007 में ये इंपॉर्टेंट है कि 2007 में इन्हें बेस्ट लेजिस्लेचर यानी कि सर्वोच्च विधायक का अवार्ड नीलकंठ सुमन का अवार्ड दिया गया। किसके द्वारा? उड़ीसा असेंबली के द्वारा, उड़ीसा विधानसभा के द्वारा इन्हें जो है इस अवार्ड से नवाजा गया। बेस्ट लेजिस्लेचर अवार्ड से, सर्वोच्च बेस्ट विधायक के अवार्ड से इन्हें नवाजा गया। 2015 से 2021 तक ये झारखंड की गवर्नर भी रही, ठीक है, झारखंड राज्य की ये राज्यपाल भी रही 2015 से 2021 में। और अभी झारखंड राज्य का गवर्नर कौन है? तो रमेश बैस साहब, आप जानते होंगे। और सबसे लास्ट में आता है 2022 में पंद्रहवां मंत्री, पंद्रहवां राष्ट्रपति चुनी गई ये भारतवर्ष की, ठीक है। तो इनका शुरुआत कहां से हुआ? उन्नीस सौ सत्तानवे से, सरकारी स्कूल के टीचर से लेकर के या फिर एक क्लर्क से लेकर राष्ट्रपति तक के, राष्ट्रपति तक के सफर आप यहां से यहां तक देख सकते हैं। उन्नीस सौ में इन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया और 2022 में यानी कि 25 साल के बाद 25 साल में इन्होंने एक, एक सामान्य कार्यकर्ता से, बीजेपी में एक सामान्य कार्यकर्ता से यहां पर आकर के ये भारत की, भारतवर्ष की राष्ट्रपति के रूप में चुनी गई। बहुत बड़ी बात है, तो आप यहां से देख लीजिएगा। अब हम लोग डिटेल में राष्ट्रपति को देखेंगे और राष्ट्रपति से संबंधित सारे अनुच्छेद और राष्ट्रपति की शक्तियां सब पर हम लोग बात करेंगे। देखिए यहां से इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आपको राष्ट्रपति से संबंधित कुछ अनुच्छेद याद रखने चाहिए, ठीक है। राष्ट्रपति से संबंधित कुछ अनुच्छेद आर्टिकल्स याद रखने चाहिए। वो अगर याद रहेगा तो फिर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन अनुच्छेद से पूछा ही पूछा जाता है। तो देखिए अगर बात करें, हम जैसा आपको बताए थे कि बावन से लेकर अठहत्तर तक संघ की कार्यपालिका भाग पांच में, देखिए भाग चार क तक क्या हो जाता है, इक्यावन, अनुच्छेद इक्यावन तक। उसके बाद संघ वाला आएगा तो संघ में जैसे ही घुसेंगे तो सबसे पहले संघ की कार्यपालिका के बारे में बात होता है, ठीक है, बावन से अठहत्तर तक और बावन से बासठ तक, याद रखिएगा बावन से बासठ तक राष्ट्रपति से रिलेटेड अनुच्छेद संविधान के, संविधान में राष्ट्रपति से रिलेटेड अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद बावन से लेकर अनुच्छेद बासठ तक दिया गया है। याद रहेगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन से लेकर के अनुच्छेद बासठ तक राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात आएगा, जैसे ही बात करेंगे हम अनुच्छेद बावन की, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए यहां अगर ध्यान से आप सुनेंगे तो सबके सब जो भी अनुच्छेद हैं आपको याद रहेंगे, आसान भाषा में भी लिखा गया है तो देख लीजिएगा। देखिए अनुच्छेद बावन में सबसे पहले जो अनुच्छेद आएगा, सबसे पहला जो अनुच्छेद आएगा वो कौन सा अनुच्छेद है भाई, तो वो है आपका अनुच्छेद बावन। और अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति के पद की व्यवस्था करी गई है। अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति के, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ऐसा बात अनुच्छेद बावन में कहा गया है, ठीक है। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन में कहा गया है। भारत के राष्ट्रपति के पद की व्यवस्था अनुच्छेद बावन में कर दी गई, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे ही एंट्री मारेंगे तो भारत के राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद में, तो अनुच्छेद बावन में क्या आएगा, तो अनुच्छेद बावन में आ जाएगा भाई कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। क्या? भारत का एक राष्ट्रपति होगा, यह अनुच्छेद बावन में लिखा गया है, ठीक है। तो पद के बारे में आ गया अनुच्छेद बावन के। जैसे ही बोला, बोल दिया गया कि भारत का राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन में, तो राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन के अनुसार अपने पद पर बैठेगा, तो वो बोलेगा कि हमको तो पद पर बैठा दिए भाई, तो बताओ हमारी शक्तियां क्या क्या है, हमारी शक्तियां क्या है, हमारे पावर्स क्या है इस पद के। तो अनुच्छेद तिरपन में कहा जाएगा कि चलिए आपके शक्तियों के बारे में आपको बता दिया जाए, आपके शक्तियों के बारे में आपको बता दिया जाता है। अनुच्छेद तिरपन में राष्ट्रपति के जो पावर्स हैं, राष्ट्रपति पद के जो पावर्स हैं उसके बारे में बात किया गया है अनुच्छेद तिरपन में। याद रहेगा अनुच्छेद तिरपन में आर्टिकल 53 में राष्ट्रपति पद के पावर्स के बारे में बात किया गया है। तो राष्ट्रपति की जितनी भी शक्तियां हैं, चाहे वह एग्जीक्यूटिव पावर हो, चाहे वह मिलिट्री पावर हो, चाहे वह क्षमादान की शक्ति हो, तो जितने भी पावर्स हैं वह अनुच्छेद तिरपन के अंतर्गत ही यहां पर डिस्कस करा गया है। तो कहेगा कि शक्ति तो हो गया, लेकिन अनुच्छेद चौवन आते आते कहेगा कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा। ठीक है, भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, किस तरह से होगा, कौन करेगा, ये जो है अनुच्छेद चौवन में बात कर दिया गया। आप इस प्रकार से भी याद रख सकते हैं, अनुच्छेद चौवन निर्वाचन, अनुच्छेद चौवन निर्वाचन। तो सब दोनों के लास्ट में न न है तो याद रह जाएगा चौवन निर्वाचन। ठीक है, थोड़ा एक तरह से दिखता है तो याद रखिएगा। अनुच्छेद चौवन में कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग प्रधानमंत्री का जो जब चुनाव होता है, लोकसभा का चुनाव होता है, लोकसभा सदस्यों का, तो उसमें क्या होता है भाई, तो उसमें हम लोग जाकर के चुनाव देते हैं, हम लोग जाकर के वोट देते हैं। ठीक है, कैसे उसका वो प्रोसेस है सब कुछ, लेकिन हम जानते हैं कि राष्ट्रपति का चुनाव, राष्ट्रपति का इलेक्शन जो होता है उसमें हम लोग भाग नहीं लेते हैं। तो अनुच्छेद चौवन में बताया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा। तो अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति के पद के बारे में, अनुच्छेद तिरपन में राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में, अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बात किया गया। पचपन अनुच्छेद में क्या कहा गया कि राष्ट्रपति के निर्वाचन कैसे होगा, उसका तरीका क्या होगा, वो बता दिया गया अनुच्छेद पचपन में। राष्ट्रपति के निर्वाचन, राष्ट्रपति के इलेक्शन का जो स्कीम है, राष्ट्रपति के इलेक्शन का जो रीति है, तो वो बता दिया जाता है अनुच्छेद पचपन में। ठीक है, राष्ट्रपति का अनुच्छेद निर्वाचन का तरीका कहां बताया गया, अनुच्छेद पचपन में। तो सबसे पहले पद, उसके बाद पूछा पद तो दे दिया, बताओ शक्तियां क्या क्या है, तो तिरपन में शक्तियां बता दिया गया। ठीक है, पद भी दे दिया, शक्ति भी दे दिया गया। हमारा निर्वाचन कैसे हुआ था, तो कहा कि तिरपन आपके चौवन में आपके निर्वाचन की बात करी गई है, लेकिन आपका निर्वाचन कैसे होगा, उसका तरीका क्या होगा, हमने पचपन में बताया। ठीक है, अब कहा कि निर्वाचन भी हो गया, पद भी दे दिया, शक्तियों के बारे में बात भी कर दिया, तो बताओ कि हम कितने दिनों तक इस पद पर रह पाएंगे, तो बताओ कि हम कितने दिनों तक इस पद पर, राष्ट्रपति के पद पर हम रह पाएंगे। तो छप्पनवां अनुच्छेद कहता है कि आपकी अवधि के बारे में हम बात करेंगे, आप कितने दिनों तक आप अपने चुनाव आपने जीत लिया, आपका जिस दिन पहला मतलब राष्ट्रपति के रूप में आप जो शपथ ग्रहण करेंगे उस दिन से लेकर किस दिन तक आप राष्ट्रपति के पद पर रहेंगे, वो अनुच्छेद छप्पन में बता दिया गया। राष्ट्रपति ने पूछा कि बताइए हम कितने दिनों तक रहेंगे, तो अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति के टेन्योर के बारे में, उसके पदावधि के बारे में बात कर लिया गया कि आप अपने शपथ ग्रहण के दिन से लेकर के पांच साल तक आप अपने पद पर धारण किए रहेंगे। ठीक है, तो बोला ठीक बात है, अगर बीच में, अगर बीच में इस पांच साल के बीच में अगर हमें कुछ हो जाए, अगर हमें कुछ हो जाए तो तो क्या क्या होगा, अगर हमें कुछ हो जाए तो क्या होगा, या फिर अगर हम इस्तीफा दे दे या फिर हमें किसी प्रकार से तुम लोग हटा दो तो क्या फिर से निर्वाचन हो सकता है क्या, क्या फिर से निर्वाचन हो सकता है क्या? तो बोला हाँ, अनुच्छेद सत्तावन में बोला राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन या फिर राष्ट्रपति, क्या हम एक बार राष्ट्रपति के पद पर बैठ गए तो क्या दोबारा भी हम बैठ सकते हैं क्या? बहुत मजा आ रहा है राष्ट्रपति के पद पर बैठते बैठते। तो कहेगा कि हाँ, आप राष्ट्रपति के पद पर एक बार से एक बार से अधिक बार दोबारा भी बैठ सकते हैं, निर्वाचित हो सकते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहले पद दे दिया, पूछा हमारे शक्तियों के बारे में बताओ, शक्तियां भी बता दी गई। फिर बोला निर्वाचन और निर्वाचन की रीति यानी कि तरीका के बारे में। जब सब कुछ हो गया तो पूछा राष्ट्रपति साहब ने कि बताइए मेरे हम कितने दिनों तक बैठेंगे। जब उसको बता दिया गया, उनको बता दिया गया कि आप इतने दिनों तक बैठेंगे, तो बोला कि हम तो बैठ गए इतने दिनों तक, क्या फिर से हम इस पर बैठ सकते हैं? तो सत्तावन में बताया जी हाँ बैठ सकते हैं इतने दिनों तक। तो राष्ट्रपति जी को बहुत सवाल अभी तक राष्ट्रपति जी ने अनुच्छेद बावन में कर लिया, पद हमारा, शक्ति हमारा, निर्वाचन, निर्वाचन का तरीका, हम कितने दिनों तक बैठेंगे, पुनः निर्वाचन होगा या नहीं। तो अभी तक राष्ट्रपति साहब आप पूछे जा रहे थे, पूछे जा रहे थे। अब जो है हम पूछते हैं अनुच्छेद अट्ठावन में क्या होता है, क्या आपका योग्यता है आपको इस पद पर बैठने का? तो अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति की क्या योग्यताएं होनी चाहिए राष्ट्रपति पद के लिए, यानी कि राष्ट्रपति पद बन के धारण करने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए, क्या आपके पास वो योग्यता है? चलिए हम आपसे पूछते हैं। तो अनुच्छेद अट्ठावन में उनके योग्यता के बारे में बात होता है, राष्ट्रपति पद के योग्यता के बारे में बात होता है। और उसके बाद अनुच्छेद उनसठ में कहा ठीक ठाक है, आपका आपने योग्यता तो बता दिया, आपने एलिजिबिलिटी तो बता दिया, अब हम बताते हैं आपको कि अगर आप पद पर बैठेंगे, इन शक्तियों का यूज करेंगे, आप पदावधि के बारे में भी पूछ लिया, निर्वाचन के बारे में भी पूछ लिया, योग्यता आपका मैंने पूछ लिया कि आपके आपके एलिजिबिलिटी ये ये होनी चाहिए। चलिए अब हम बताते हैं कि ये ये शर्त आपको मानना होगा अगर आपको राष्ट्र
पर बैठना है तो इन शर्तों को आपको मानना होगा। क्या इन शर्तों को आपको मानना होगा? ये कौन कौन से शर्त होंगे हम लोग डिटेल में भी बात करेंगे, लेकिन अनुच्छेद उनसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति के पद के शर्त कुछ।
कंडीशंस को राष्ट्रपति को मानना पड़ेगा, ठीक है। तो अनुच्छेद उनसठ में आ गया, तो सब बात हो गया, पद भी हो गया, शक्तियों पर भी चर्चा हो गया, निर्वाचन कैसे होगा, निर्वाचन के बारे में, उनके पद अवधि के बारे में, पांच साल तक का पुनः निर्वाचन के बारे में, योग्यता भी पूछ लिया गया और शर्त भी बता दिया गया कि ये ये कंडीशंस है। अब सब कुछ हो गया तो राष्ट्रपति क्या कहेगा, चलो जल्दी से हमें शपथ दिलाओ। क्या, चलो हमें जल्दी से शपथ दिलाओ, साठ शपथ, साठ शपथ। तो राष्ट्रपति के पद का शपथ ग्रहण या फिर शपथ जो है वो अनुच्छेद साठ के अंतर्गत आता है। तो राष्ट्रपति के शपथ का जो समारोह या फिर शपथ ग्रहण किसमें, किस अनुच्छेद के अंतर्गत, तो अनुच्छेद साठ के अंतर्गत, ठीक है। किस प्रकार से शपथ होगा, किसके सामने शपथ लेंगे, अगर वो नहीं होगा तो किसके सामने शपथ ग्रहण करेंगे राष्ट्रपति, यह अनुच्छेद साठ में बात किया गया। अब कहा कि देखिए राष्ट्रपति साहब आप सब कुछ कह लिया, आप शक्ति भी देख लिया, पद भी देख लिए, शर्त वर्त सब बात ठीक है, लेकिन अगर कभी आप कुछ गलती करेंगे या संविधान का कुछ उल्लंघन करेंगे तो क्या आपको नहीं हटाया जा सकता है क्या आपके पद से? जी हाँ, आपको भी हटाया जा सकता, क्योंकि भारत में संविधान ही सर्वोच्च है और संविधान का अगर अवमानना करेंगे, अगर संविधान के को लेकर के अगर आप भी कुछ गलत करते हैं तो आपको भी हटाया जा सकता है। और आपको हटाने के लिए हम लोग एक क्या करेंगे, एक प्रक्रिया से गुजरेंगे जिसे महाभियोग प्रक्रिया कहा जाता है, और आप पर महाभियोग प्रक्रिया चलाया जाएगा और आपको उस पद से हटा दिया जाएगा। ठीक है, हटा दिया जाएगा। अगर राष्ट्रपति का पद हट गया, राष्ट्रपति का पद खाली हो गया, तो क्या फिर से चुनाव करने में कितना समय लगेगा, फिर से चुनाव कराने का क्या क्या पद्धति है, ये सब बात अनुच्छेद बासठ में करा गया। तो अनुच्छेद बावन से लेकर बासठ तक के सारे अनुच्छेद याद कीजिए हमारे साथ। अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति के पद के बारे में, अनुच्छेद तिरपन में राष्ट्रपति की शक्तियां, अनुच्छेद चौवन में निर्वाचन, अनुच्छेद पचपन में निर्वाचन का तरीका, अनुच्छेद छप्पन में कि हम कितने दिन तक बैठेंगे, पदावधि, अगर हम बैठ गए दोबारा भी बैठ सकते हैं क्या, तो पुनर्निर्वाचन अनुच्छेद सत्तावन में। अनुच्छेद अट्ठावन में का आपने तो पूछ लिया, अब बताइए आपकी ये ये योग्यताएं हैं, बोला हाँ योग्यताएं हैं। जब मैंने सुन लिया कि सारी की सारी योग्यताएं आप फुलफिल करते हैं अंठावन के तहत, तो उनसठ में ये ये शर्त है, आपको मानना होगा। सब बात हो गया। तो अनुच्छेद साठ पर आता है, बोला अब आप चलिए शपथ ग्रहण कर लीजिए। शपथ ग्रहण के बाद क्या आप यहां से हट नहीं सकते क्या, आपका यह बपौती हो गया क्या, अगर आप संविधान का उल्लंघन करेंगे तो आप नहीं हट सकते? जी हां, आपको भी हटाया जा सकता है संविधान सर्वोच्चता के तहत। अगर आप संविधान की अवमानना करते हैं तो अनुच्छेद इकसठ के तहत आप पर महाभियोग लगा करके आपको हटाया जा सकता। अगर पद खाली हो जाए तो अनुच्छेद बासठ के तहत पद खाली होने पर चुनाव करने का समय भी सब बात किया जाता है अनुच्छेद बासठ। तो यह अनुच्छेद याद रखिएगा, इसी से काम हो जाएगा। बाद बाकी यहां पर जो भी चीजें यहां पर दी गई हैं वो सिर्फ एक बार पढ़ने के लिए है, लेकिन मेन अभी हम लोगों ने जो अनुच्छेद पर बात किया वही है मेन। ठीक है, कुछ और भी टॉपिक है जो कि समझने लायक है, आगे हम लोग देखेंगे। ठीक है, देखिएगा ध्यान से वीडियो को सुनिएगा। ठीक है, भारत का राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन के तहत राष्ट्रपति के पद का प्रावधान। ठीक है, अभी हमने देखा कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और भारत के राष्ट्रपति को जो कि भारत का फर्स्ट मेन कहलाता है, ठीक है, मतलब प्रथम नागरिक, फर्स्ट सिटीजन जो है भारत का कौन, तो पहला नागरिक, प्रथम नागरिक भारत होता है, राष्ट्रपति होता है। राष्ट्र, राष्ट्र की एकता अखंडता राष्ट्रपति में ही निहित होती है। राष्ट्र की एकता, यूनिटी, अखंडता सब राष्ट्रपति में ही, राष्ट्रपति में समाहित होती है। यानी कि सर्वोच्च पद है भारत का राष्ट्रपति, सर्वोच्च पद है भारत के मतलब संघ की कार्यपालिका का नाम मात्र का ये हेड होता है, लेकिन हेड होता है। ठीक है, अच्छा, वह अपने अधीनस्थ अधिकारियों, मतलब अपने अंडर में जो भी अधिकारी होता है उसके द्वारा कार्यपालिका की शक्तियों का प्रयोग राष्ट्रपति करता है। तो राष्ट्रपति के पद की बात तिरपन में, संघ की जो शक्ति है राष्ट्रपति के पावर्स के बारे में बात होता है अनुच्छेद तिरपन में, तो संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में ही निहित होती है। और इन शक्तियों का प्रयोग कैसे करते हैं, तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और अपने अधीनस्थ कार्य अधिकारियों की सहायता से करते हैं।
राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है भाई? राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन के तहत होता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन के तहत होता है, ठीक है। अच्छा, अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है, तो याद रखिएगा राष्ट्रपति का निर्वाचन, राष्ट्रपति का इलेक्शन, अभी जो राष्ट्रपति का इलेक्शन जीती है कौन? द्रौपदी मुर्मू जी। क्या इन्होंने भी इन चरणों से गुजरा होगा? इन चरणों से इनको भी गुजराना होगा? तो जी हाँ, क्यों नहीं। तो राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है और उस निर्वाचक मंडल में देखिए हम लोग तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, तो जो चुनाव में भाग लेता है तो उस वह एक जो एक ग्रुप है उसको निर्वाचक मंडल के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है। और इस निर्वाचक मंडल में कौन-कौन सदस्य शामिल होते हैं? तो संसद और राज्य विधानमंडल के संसद में कौन-कौन आता है? राज्यसभा और लोकसभा। संसद में कौन-कौन आता है भाई? राज्यसभा और लोकसभा। तो लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, याद रखिएगा राज्यसभा और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य संसद में, संसद के राज्यसभा और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। यहां पर निर्वाचित की बात हो रही है, मनोनीत की बात नहीं हो रही। वैसे तो मनोनीत हटा दिया गया है, ठीक है, एक सौ चारवां संविधान संशोधन के द्वारा, तो यह अलग बात है। तो राष्ट्रपति राज्य संसद के निर्वाचित सदस्य रा, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में भाग लेते हैं। और राज्य विधानमंडल में तो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। विधानसभा के जो विधायक होते हैं, ठीक है, तो विधायक जो होते हैं वो निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। आप जानते होंगे राज्य विधानमंडल बनता है विधानसभा और विधान परिषद से, तो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं, विधान परिषद के सदस्य राष्ट्रपति चुनाव में भाग नहीं लेते। याद रखिएगा, विधान परिषद के सदस्य राष्ट्रपति चुनाव में भाग नहीं लेते, तो कौन लेता है? विधानसभा के सदस्य। और विधान, याद रखिएगा कि कुछ संघ शासित प्रदेश हैं, जैसे कि दिल्ली है, पुदुचेरी है, जम्मू कश्मीर है, यहां विधानसभा है, और इस कारण से इन संघ शासित प्रदेशों के जो निर्वाचित सदस्य हैं, विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं, इनके भी निर्वाचित सदस्य आपके राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। और राष्ट्रपति के निर्वाचन से रिलेटेड जितने भी विवाद होते हैं, जितने भी कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, उनकी जांच उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट ही करता है, ठीक है। अब देखिए राष्ट्रपति का चुनाव हमने देख लिया कि राष्ट्रपति का निर्वाचन जो होता है वो एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है। और निर्वाचक मंडल में के सदस्य कौन-कौन होते हैं? तो संसद और राज्य विधानमंडल के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानमंडल में विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। तो एक-एक बात आप ध्यान से सुनिएगा, कहीं से कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका अनुच्छेद 55 में है, ठीक है। अभी आपने देखा होगा कि राष्ट्रपति का चुनाव हुआ जिसमें कि द्रौपदी मुर्मू जी ने जीत हासिल करी, उनको 540 वोट मिला है। और 540 वोट में आपने देखा होगा कि कुल वहां लिखा गया कुल वैल्यू, ठीक है, 540 वोट का कुल वैल्यू कितना, तीन लाख अठहत्तर हजार, तीन लाख अठहत्तर हजार। अब ये वैल्यू क्या होता है चुनाव का, जो मतलब जो जो यहाँ पर वोट पड़ता है इसका कोई कीमत भी होता है क्या, इसका कुछ वैल्यू भी होता है क्या? तो जी हाँ, इसका कैसे जो मत मूल्य है एक एक मत का, जो यहां पर हमने क्या बताया, संसद और राज्यसभा और विधानसभा, राज्यसभा लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं इस चुनाव में। तो देखिए क्या होगा कि विधानसभा के सदस्य बहुत ज्यादा हो जाएंगे, ऑब्वियस है, ठीक है, अट्ठाईस राज्य है तो विधानसभा और तीन आपका संघ शासित प्रदेश है जो कि चुनाव में भाग लेता है, और चूंकि सांसद तो बहुत कम होता है लोकसभा के सदस्य, तो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य कम होते हैं, तो भाई एक अगर वो उधर ज्यादा दे दिया, मान लिया कि राज्यसभा के सदस्य, सॉरी विधानसभा वगैरह के सदस्य जो है ज्यादा अगर चुनाव में वोट दे दिया तो क्या विधानसभा से ही जीत हासिल हो जाएगा? नहीं। तो उसके लिए यहां पर कुछ व्यवस्था किया गया है। तो याद रखिएगा राष्ट्रपति जो है चुनाव वोटों से नहीं बल्कि वोट के मूल्य से जीतते हैं। क्या वोटों के मूल्य से जीतते हैं कि एक वोट का कितना वैल्यू है उससे जीता जाता है राष्ट्रपति का चुनाव, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये देख लीजिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन जो होता है अप्रत्यक्ष रूप से होता है, प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं होता। क्या आपने भाग लिया था राष्ट्रपति के चुनाव में? नहीं। तो फिर अप्रत्यक्ष रूप से इस प्रकार से होता है कि हम जिस प्रतिनिधि को चुनते हैं, चाहे वो विधानसभा में चाहे वो लोकसभा में, तो हमारे द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के द्वारा, यानी कि इनडायरेक्टली हम लोग इस चुनाव में भाग ले रहे हैं और प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का चुनाव होता है। फिर आगे देखिए यहां पर लिखा गया है आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली क्या है भाई? देखिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को अच्छे से समझिएगा कि यहां पर जैसा कि आप जानते हैं कि राज्यसभा और विधान राज्यसभा और लोकसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। तो राज्यसभा सांसदों की टोटल यहां पर देखा जाए तो 500 क्या बोलते हैं 233 सदस्य, और अगर यहां पर जो लोकसभा सदस्यों की संख्या 533, तो टोटल मिलाकर कितना हो जाएगा, 776 हो जाएगा, टोटल 776। और विधानसभा के सदस्य टोटल 4120, टोटल 4120। तो देखिए विधानसभा का सदस्य जो है कभी भी ज्यादा ही होगा, विधानसभा का सदस्य जो है कभी भी लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलाकर के ज्यादा ही होगा, ठीक है। तो अब यहां पर किस प्रकार से दोनों के वोट को, दोनों के वोट का जो मूल्य होता है एक प्रकार से किया जाए, समान अनुपात में किया जाए, ताकि यहां से कोई भी तरह का, यहां किसी भी तरह का बायसिंग ना हो, किसी भी तरह का न, भेद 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 विवाह ना हो, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया जाता है, इस विधायकों का और सांसदों का, सांसद यानी कि राज्यसभा के सांसद और लोकसभा के सांसद के मत का जो वोट का मूल्य यहां पर गिना जाता है और विधायकों का वोट का मूल्य यहां पर देखा जाता है। अब विधायकों का मूल्य जो मत या वोट का मूल्य कैसे निकाला जाता है और सांसदों के मत का मूल्य कैसे निकाला जाता है, तो याद रखिएगा कैसे निकाला जाता है, क्या आपको बता दें, तो चलिए बता देते हैं कि किस प्रकार से, किस प्रकार से देखिए लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य यानी कि सांसदों के मत का मूल्य और विधायकों के मत का मूल्य, ठीक है। तो विधायकों के मत का मूल्य कैसे निकाला जाता है, विधायकों के मत का मूल्य यानी कि वोटों का जो वैल्यू होता है वो कैसे निकाला जाता है। तो विधायक कहां से आते भाई, तो विधायक किसी भी राज्य से निकल करके आते हैं। तो देखिए राज्य की उस, जिस राज्य का वो विधायक है उस राज्य की टोटल जनसंख्या, उस राज्य की टोटल जनसंख्या यानी कि यहां पर क्या है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व है, ठीक है, टोटल राज्य की जनसंख्या और उस राज्य के टोटल विधायकों की संख्या, उस राज्य के टोटल विधायकों की संख्या, याद रखिएगा उस राज्य के टोटल विधायकों की संख्या को जब भाग दे दिया जाता है तो जो भी आपको मिलेगा, जो मिलेगा उसमें से आपको एक हजार से भाग दे देना है। क्या एक हजार से भाग दे देना है। जब आप इतना कर देंगे तो जो भी नंबर्स, जो भी अनुपात आपके पास आएगा वही होगा एक विधायक का मत मूल्य होगा। क्या होगा, एक विधायक का मत मूल्य होगा। विधायक बहुत ज्यादा है, सांसद कम है, तो सांसद के मत का, सांसद के वोट का मूल्य कैसे निकाला जाता है, सांसद के मतों का मूल्य कैसे निकाला जाता है, तो जितना विधायक मत मूल्य आया है, ठीक है, विधायक का, एक विधायक का जितना वैल्यू आया है वोट का उतना, और टोटल जितना सांसद है, टोटल देश में जितना सांसद है, सांसदों की संख्या को डिवाइड कर दीजिए, जो वैल्यू आएगा वही आपके संसद, सांसद के वोट का वैल्यू होगा। और आप देखेंगे कि विधायकों के मत का मूल्य और सांसद के मत का मूल्य लगभग लगभग बराबर होता है, कोई भी तरह का यहां पर भेदभाव नहीं होता। तो इसी को देखते हुए यहां पर जो क्या बोलते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व, समान आनुपातिक यहां पर बोला जा सकता है, समान अनुपातिक, समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को अडॉप्ट किया गया है कि कहीं से कोई भेदभाव ना हो, विधायक जो है बहुत ज्यादा, सांसद कम, और इसमें क्या होगा कि अगर विधायक ही ज्यादा वोट कर दे तो उस अपना लेकर के राष्ट्रपति चला जाएगा। तो इसके लिए यहां पर आनुपातिक, समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को अपनाया गया, जिसमें कि वोटों का मूल्य देखा जाता है, किस प्रकार से वोटों का मूल्य निकाला जाता है, तो इस प्रकार से निकाला जाता है, आपने देख लिया होगा, ठीक है। तो ये है बात की समान अनुपातिक। तो राष्ट्रपति का चुनाव कैसे, अप्रत्यक्ष रूप से, दूसरा समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के द्वारा और एकल संक्रमणीय मत के द्वारा। तो याद रखिएगा एकल संक्रमणीय मत क्या होता है, एकल संक्रमणीय यानी कि कोई भी विधायक अपने क्षेत्र का, अपना पूरा उसका जो भी क्षेत्र है उसके लिए एक एक मतलब कहता है पूरे क्षेत्र को वो रिप्रेजेंट करता है, तो एकल और पूरे क्षेत्र को वह अकेला रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, पूरे क्षेत्र को अकेला वो रिप्रेजेंट करता है, इसीलिए कहा जाता है एकल संक्रमणीय मत के द्वारा। तो याद रखिएगा राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के द्वारा एकल संक्रमणीय मत के द्वारा होता है। चुनाव गुप्त मतदान के द्वारा होता है। क्या चुनाव गुप्त मतदान के द्वारा होता है? और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि राष्ट्रपति के चुनाव के लिए पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक होना अनिवार्य है। राष्ट्रपति जब अपने चुनाव के लिए अपने नामांकन पत्र अपना नॉमिनेशन भरने के लिए जाता है, याद रखिएगा राष्ट्रपति जब अपना नॉमिनेशन भरने जाता है तो उसके नामांकन पत्र पे कम से कम 50 अनुमोदक और 50 प्रस्तावक का हस्ताक्षर होना अनिवार्य है, नहीं तो वह नामांकन पत्र ही नहीं भर पाएंगे। तो ये अनुमोदक और प्रस्तावक कौन होते हैं और के देखिए, तो अनुमोदक, अनुमोदक और प्रस्तावक कोई और नहीं बल्कि जो निर्वाचक मंडल के सदस्य ही होते हैं। निर्वाचक मंडल में राज्यसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और विधान, विधान लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, तो उन्हीं सदस्यों में से आपके अनुमोदक और प्रस्तावक होते हैं। और अनुमोदक क्या करता है कि हाँ मैं समर्थन करता हूं राष्ट्रपति जी जो चुनाव लड़ने जा रही हैं, मैं इनका समर्थन करता हूं और इसके नामांकन पत्र पर मैं हस्ताक्षर करता हूं। तो ये अनुमोदक का काम होता है। 50 अनुमोदक वहीं से निकल करके उनके आ, क्या बोलते हैं लेटर पर हस्ताक्षर करते हैं। कम से कम ये बात हो रहा है, बहुत हो सकता है, लेकिन कम से कम 100 निर्वाचक मंडल में 100 ऐसे सदस्य होने चाहिए जो इसके नामांकन पत्र पर हस्ताक्षर होना चाहिए। और 50 प्रस्तावक की प्रस्ताव देते हैं कि हाँ राष्ट्रपति का चुनाव ये लड़ रहे हैं, तो कम से कम 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होना अनिवार्य है। अगर नहीं है तो आप राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नहीं लड़ सकते, आप राष्ट्रपति के चुनाव का नामांकन पत्र नहीं भर सकते। देखिए इसके लिए ऐसा क्यों किया गया था, तो देखिए इसको बहुत थोड़ा डिटेल में जाना होगा कि 50 प्रस्तावक और अनुमोदक क्यों आया। प्रस्तावक और अनुमोदक क्या कोई संवैधानिक टर्म है, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल कोई टर्मिनोलॉजी है, तो नहीं है। देखिए क्या हुआ था, जब उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रपति चुनाव हुआ तो बहुत सारे लोग आकर के कहने लगे हम जी हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे, हम लड़ेंगे। तो इस प्रकार से क्या होता कि राष्ट्रपति के चुनाव में खर्चा भी आएगा और कितने लोगों को ही लड़ाया जाए, ठीक है, और अनुप-, प्रत्यक्ष रूप से करा जाएगा। तो देखिए इसमें क्या हुआ कि संसद को अनुच्छेद इकहत्तर में क्या कहा गया कि संसद को बोला गया कि आपको राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कानून बनाने का अधिकार है, अनुच्छेद इकहत्तर में। तो संसद ने उन्नीस सौ बावन में एक प्रेसिडेंशियल एक्ट लाया जिसे प्रेसिडेंशियल एक्ट उन्नीस सौ बावन कहा जाता है। सुनिएगा ध्यान से, उस एक्ट के तहत उसमें कहा गया कि राष्ट्रपति का चुनाव वही लड़ सकता जो कम से कम दो अनुमोदक और दो प्रस्तावक। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ बावन में कम से कम कहा गया दो अनुमोदक दो प्रस्तावक होने चाहिए, तभी आप राष्ट्रपति का चुनाव लड़ेंगे। बहुत सारे लोग आ गए दो अनुमोदक दो प्रस्ताव लेकर, तो बाद में ऐसा होने लगा। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या होता था, उन्नीस सौ चौहत्तर में इसी प्रेसिडेंशियल एक्ट उन्नीस सौ बावन में संशोधन किया गया और कहा गया कि कम से कम दस अनुमोदक और दस प्रस्तावक होने चाहिए, ठीक है। तो अब उन्नीस सौ चौहत्तर के बाद ऐसा कर दिया गया दस अनुमोदक दस प्रस्तावक। तो फिर से क्या हुआ, बहुत से लोग लेकर आने लगे दस अनुमोदक दस प्रस्तावक। फिर आया उन्नीस सौ संतानवे और उन्नीस सौ संतानवे में कहा गया कि उसी में अमेंडमेंट एक्ट, उसी में, अ, संशोधन किया गया प्रेसिडेंशियल एक्ट उन्नीस सौ बावन में और कहा गया कि कम से कम राष्ट्रपति का चुनाव वही लड़ सकता जिसके पास पचास अनुमोदक, अनुमोदन करने वाला और पचास प्रस्तावक होंगे, वही चुनाव लड़ सकता है, जो कि अभी तक चल रहा है पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक वाला बात, ठीक है। चलिए आगे देखिए अनुच्छेद छप्पन में क्या कहा गया था कि राष्ट्र की अवधि के बारे में, पदावधि के बारे में, क्या यानी कि वो कब तक अपने पद पर रहेंगे, तो राष्ट्रपति पद धारण करने की तिथि से पांच साल तक अपने पद पर रहेंगे। अच्छा, अगर वो त्यागपत्र अपना देना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट है देखिएगा, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसी भी समय अपने शासन काल के, अपने कार्यकाल के समय ही राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसी भी समय किसको दे सकता है भाई, तो ये दे सकता है उपराष्ट्रपति को, याद रखिएगा उपराष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति को अपने कार्यकाल में ही महाभियोग के द्वारा यानी कि अनुच्छेद इकसठ की प्रक्रिया के द्वारा भी पद से हटाया जा सकता है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए अनुच्छेद संतावन में कहा कि क्या कहा गया था, छप्पन तक पदावधि की बात हो गई, तो अनुच्छेद संतावन में पूछा कि देखिए हमको बहुत मजा आ रहा है राष्ट्रपति के पद पर, क्या हम फिर से निर्वाचित हो सकते हैं, तो अनुच्छेद संतावन में कहा गया हां आप फिर से निर्वाचित हो सकते हैं, भारत का राष्ट्रपति एक बार से अधिक बार चुनाव निर्वाचित हो सकता है। अच्छा, अनुच्छेद अट्ठावन में कहा क्या गया कि देखिए आपने बहुत कुछ पूछ लिया, अब आप बताइए क्या आपके अंदर ये ये योग्यताएं हैं, तभी जाकर के आप चुनाव लड़ेंगे, तभी जाकर के आप राष्ट्रपति के पद के लिए एलिजिबल होंगे। क्या क्या चुनाव है, क्या क्या योग्यता है भाई बताइए हमें। तो बताया गया, संविधान ने बताया कि सबसे पहले तो आप भारत के नागरिक होने चाहिए, ठीक बात है। तो उसके बाद आपकी आयु जो है वो 35 वर्ष होनी चाहिए, अगर 35 वर्ष से कम है तो आपको चुनाव नहीं लड़ने दिया जा सकता। दूसरा आपको क्या करना होगा, किसी भी लाभ के पद पर आप नहीं हो, यानी कि किसी भी प्रकार के सरकारी जॉब में सरकारी ये लाभ के पद पर आपको नहीं होने चाहिए। तीसरा यहां पर यह है कि राष्ट्रपति पद का अगर आप नामांकन करना चाहते हैं, नॉमिनेशन भरना चाहते हैं, तो आपको 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक लेकर के आना होगा। अगर आपके पास है तो आप भरिएगा नामांकन पत्र, नहीं तो आपको नहीं भरा दिया जाएगा। 50 प्रस्तावक 50 अनुमोदक होना चाहिए। ये प्रस्तावक अनुमोदक निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं, वही सदस्य होते हैं जो कि निर्वाचन, राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, ठीक है। उन्हीं में से निकलकर 50 प्रस्तावक 50 अनुमोदक बनता है, उस पर हस्ताक्षर करता है कम से कम, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति का जमानत राशि जो होता है, वो जो नामांकन पत्र भरता है तो पंद्रह हजार रुपया होता है, जो कि आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जमा होता है। और राष्ट्रपति चुनाव में कुल डाले गए मतों का अगर एक किसी आ, क्या बोलते हैं कंटेस्टेंट को, पार्टिसिपेंट को अगर उसका एक चौथा, एक छियाई, एक छत मतलब वन सिक्स्थ भाग अगर वोट नहीं मिलता है, वोट नहीं मिलता तो उसकी जमानत राशि जब्त हो जाती है। क्या जमानत राशि जब्त हो जाती है। देखिए राष्ट्रपति का चुनाव देखिए कैसे होता है, जैसे यहां पर जो लोकसभा का चुनाव होता है इसमें ऐरा गैरा नत्थू खैरा सब खड़ा हो जाता है, हो जाता है, भले उसको क्या है, भले उसको चुनाव में कितना भी सीट मिले वो खड़ा हो जाता है। लेकिन यहां पर क्या है, राष्ट्रपति का चुनाव के लिए एक कोटा फिक्स होता है। क्या एक कोटा फिक्स होता है? देखिए यहां पर क्या होता है, कोई कोटा फिक्स नहीं है, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा चुनाव में कोई कोटा फिक्स नहीं है। जिसका सबसे ज्यादा, मान लिया कि पांच क्या बोलते हैं कि दस हजार वोट दस हजार वोटर्स हैं और दस हजार वोटर्स में से दस हजार वोटर्स में से अगर किसी को सबसे ज्यादा वोट मिला है और मात्र क्या मिला है, पांच सौ ही वोट सबसे ज्यादा मिला है, तो क्या है, यही वोट जिसको सबसे ज्यादा मिला है वही जीत जाएगा। इसमें कोई ये नहीं कि दस हजार वोटर्स में से कम से कम आपको पांच हजार वोट आने चाहिए, ऐसा कोई यहां पर कंडीशन नहीं है। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में एक कंडीशन यह है कि जितने भी वोटर्स हैं, यानी कि राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के जितने भी सदस्य हैं, उन सदस्यों में से पचास परसेंट प्लस एक, यानी कि इतना अगर आपको वोट नहीं मिलता है, कुल वैध मत, यानी कि कुल वैध मत बटा दो, यानी कि फिफ्टी परसेंट प्लस एक जब तक नहीं आपको मिलेगा तब तक आपको इस चुनाव में जीता हुआ नहीं माना जाएगा। ठीक, आप समझ गए होंगे इस बात को, आप समझ गए होंगे। दूसरा क्या है कि यहां पर चुनाव इस प्रकार से होता है कि जितने भी जो मतदान देने वाले होते हैं, निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं, उसको क्या होता है, वो एक वरीयता क्रम में इसका बैलेट पेपर भरना होता है। विधायक का अलग बैलेट पेपर होता है और सांसदों का अलग होता है। उसमें से जो भी चुनाव में लोग खड़े हैं उनको एक वरीयता क्रम के अनुसार उन्हें देना होता है। जैसे मान लिया कि यहां पर जैसे मान लिया कि तीन लोग चुनाव में उठे हैं, ए बी सी, तीन लोग चुनाव में उठे हैं और कोई आ, क्या बोलते हैं, श्यामलाल जो है विधायक है और इसे इसे चुनाव में जा रहा है मत देने के लिए, तो ये मान लिया कि बी नंबर का पार्टिसिपेंट को ये एक नंबर का वरीयता दिया, ठीक है, और ए नंबर के चुनाव जो पार्टिसिपेंट है उसको दो नंबर का वरीयता दिया, यानी कि एक नंबर का अगर नहीं जीतता है तो दूसरे वाले पर हम दे, इसको हम देख सकते हैं। और सबसे लास्ट में ये तीसरे नंबर को दिया, क्या तीसरे नंबर दिया सी नंबर को। तो इस प्रकार से वरीयता क्रम दिया जाता है और वरीयता क्रम के अनुसार ही इस प्रकार से चुनाव वहां पर वोट की गिनती होती है। देखिए वरीयता क्रम में सबसे ज्यादा एक नंबर का, जिसे एक नंबर का वरीयता क्रम यानी कि सबसे ज्यादा जिन्हें एक नंबर पर रखा जाता है उनको क्या किया जाता है, सफल घोषित कर दिया जाता है, उनका जीत घोषित कर दिया जाता है, मान लिया। और वह उसे सफल तभी घोषित किया जाएगा जबकि 50% से अधिक उनको वोट मिला हो। अगर एक नंबर पर जो भी कंटेस्टेंट हैं अगर उनको 50% से वोट ज्यादा नहीं मिला है तो फिर दूसरे क्रम का, दूसरे वरीयता क्रम का चुनाव होता है और फिर वहां से गिनती होता है। आप जानते होंगे वीवी गिरी साहब को दूसरे वरीयता क्रम के जब गिनती हुआ था तब जाकर उन्हें जीत हासिल किया था, उन्होंने जीत हासिल किया था वीवी गिरी साहब। और आप जानते हैं वीवी गिरी जो है, जो राष्ट्रपति हैं वीवी गिरी यानी कि वराह वेंकट गिरी, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक ये राष्ट्रपति का कार्यकाल था इनका, ठीक है। तो ये सब बात है। चलिए आगे देख लेते हैं कि लाभ के पद का निर्धारण कौन करेगा, लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है, लाभ के पद का। देखिए अनुच्छेद उनसठ के तहत जो भी राष्ट्रपति से संबंधित, राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद उनसठ के तहत राष्ट्रपति से संबंधित कुछ शर्तें बताई गई हैं, इन कंडीशंस को आपको पूरा करना होगा। इन कंडीशन देखिए, वह व्यक्ति जो संसद के किसी भी सदन का सदस्य अथवा राज्य विधानसभा का सदस्य है, राष्ट्रपति निर्वाचित होने पर उन्हें सदस्य सदन की सदस्यता छोड़नी पड़ेगी, यह शर्त है, यह कंडीशन है, यह बता दिया गया। दूसरा कि वह कोई भी लाभ के पद का धारण नहीं करेगा, यह भी कंडीशन है। तीसरा यह है कि राष्ट्रपति को आधिकारिक आवास यानी कि राष्ट्रपति भवन आवंटित होगा।
बिना किराया चुकाए, कोई किराया आपको नहीं देना है। राष्ट्रपति को संसद के द्वारा निर्धारित उपलब्धियां, भत्ते, विशेषाधिकार प्राप्त होंगे और उसकी उपलब्धियां व भत्ते जब तक वो राष्ट्रपति पर हैं उसके दौरान कम नहीं किए जाएंगे। ये कुछ कंडीशंस राष्ट्रपति पद के लिए दिए गए हैं और किसमें, अनुच्छेद उनसठ के तहत। किसके, अनुच्छेद उनसठ के तहत। ठीक है, अब अनुच्छेद साठ की बात करते हैं और अनुच्छेद साठ में क्या कहा गया है, तो राष्ट्रपति के शपथ का, राष्ट्रपति के ओथ के लिए बात किया गया है आर्टिकल सिक्सटी में, अनुच्छेद साठ में। इसमें क्या कहा गया गया है, राष्ट्रपति जो अपना शपथ ग्रहण करेंगे किसके सामने, तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उसके समक्ष राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा, तो उच्चतम न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस। अगर चीफ जस्टिस नहीं है, अगर अगर चीफ जस्टिस नहीं है, अगर अगर न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित हैं तो फिर तो सुप्रीम कोर्ट के जो वरिष्ठ न्यायाधीश होंगे उन वो उनको राष्ट्रपति को यह दिलाएगा, क्या, शपथ दिलाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए शपथ भी हो गया, शपथ ग्रहण भी हो गया, तो राष्ट्रपति पर जैसा कि मैंने कहा था राष्ट्रपति पर महाभियोग भी चलता है। अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलता है। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया ये पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, याद रखिएगा राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है और महाभियोग में संसद के सभी सदस्य भाग लेते हैं। राष्ट्रपति का पद किन किन कारणों से रिक्त हो सकता है, तो पांच वर्ष की कार्यकाल की समाप्ति होने पर निम्न का जो राष्ट्रपति का पद जो है वो रिक्त हो सकता है, वैकेंट हो सकता है, या तो राष्ट्रपति खुद से त्याग पत्र दे तब जाकर के राष्ट्रपति का पद खाली हो सकता है, या फिर राष्ट्रपति की किसी कारणवश मृत्यु हो जाए तब जाकर के राष्ट्रपति का पद खाली हो सकता है। और एक राष्ट्रपति पर अगर महाभियोग चलाया जाए अनुच्छेद इकसठ के तहत तब राष्ट्रपति का पद खाली हो सकता है। देखिए राष्ट्रपति का पद पर महाभियोग की प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ के तहत, संविधान के अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। दूसरा देखिए, दूसरा क्या होता है कि अनुच्छेद महाभियोग का कारण क्या है, तो अगर राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है तब जाकर के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। राष्ट्रपति पर अगर महाभियोग लाना है तो उसकी नोटिस राष्ट्रपति को नोटिस महाभियोग लाने से चौदह दिन पहले दी जानी आवश्यक है। ठीक है, और इस नोटिस पर हस्ताक्षर किसके किसके होंगे, तो संबंधित सदन यानी कि राज्यसभा के, लोकसभा के, विधानसभा के संबंधित सदन के कम से कम एक चौथाई सदस्य का इस पर हस्ताक्षर होना चाहिए नोटिस में। राष्ट्रपति पर जब नोटिस पर हस्ताक्षर हो जाएगा तो इस नोटिस को प्रस्तुत महाभियोग पर, पर के नोटिस जो है इसको किसके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, तो संसद के किसी भी सदन में, राज्यसभा या फिर लोकसभा में इसे प्रस्तुत किया जा सकता है। उसके बाद संसद के दोनों सदनों के द्वारा यानी कि राज्यसभा लोकसभा के द्वारा अलग अलग कुल सदस्य संख्या के कम से कम दो तिहाई बहुमत के द्वारा अगर इसे पारित कर दिया जाता है राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव को, तो राष्ट्रपति को अपने पद को खाली करना होगा, छोड़ना होगा। ठीक है, तो ये था राष्ट्रपति का पर महाभियोग। दूसरा देखिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन अवैध घोषित होने पर भी राष्ट्रपति पद, राष्ट्रपति का पद जो है वो खाली होता है। देखिए यहां पर कुछ दिया गया है, राष्ट्रपति का पद खाली होने पर उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। यदि उपराष्ट्रपति भी उपस्थित नहीं हो तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। और आप जानते होंगे कि जो आपका न्यायमूर्ति कौन, तो आपने सुना होगा न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला, इन्होंने जो कि देश के एकमात्र मुख्य न्यायाधीश हैं जिन्होंने राष्ट्रपति का कार्यभार संभाला था, न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला। तो देखिए उपराष्ट्रपति उपस्थित नहीं होगा तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होंगे, न्यायाधीश होंगे, वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। अच्छा, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय का जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो कार्यवाहक राष्ट्रपति। तो ये सब देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। कैसे करके अगर क्वेश्चन को किसी भी तरीके से अगर ट्विस्ट करने का कोशिश करेगा तो आप बना पाइएगा। अब हम लोग देख लेते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों पर। देखिए राष्ट्रपति की सारी की सारी शक्तियों से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि बताइए ये कौन सी शक्ति जो है राष्ट्रपति की शक्तियों में आते हैं। तो सबसे पहले राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्तियों के बारे में बात करते हैं, एग्जीक्यूटिव पावर के बारे में बात करते हैं। तो हम जानते हैं कि जो संघ की कार्यपालिका शक्ति होती है कि संघ में जो भी नियम कानून अधिनियम बनेंगे तो विधायिका बना करके देगा, उसके बाद कार्यपालिका के पास जाएगा उसे एग्जीक्यूट करने के लिए। तो कार्यपालिका का जो समस्त शक्ति होता है वो राष्ट्रपति के अंदर ही होता है, समाहित होता है। अब राष्ट्रपति उस पर चर्चा करने के लिए, उस पर मनन चिंतन करने के लिए वो सलाह किससे लेगा? मंत्री परिषद से लेगा। और उस मंत्री परिषद का प्रधान कौन होगा? प्रधानमंत्री होगा। सरकार के समस्त शासन संबंधी कार्य राष्ट्रपति के नाम से ही किए जाते हैं। तो याद रखिएगा राष्ट्रपति जो है, जो संसद संघ का कार्यपालिका का नाम मात्र का हेड होता है, जबकि वास्तविक मुख्य कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। उसी प्रकार से राज्य में राज्यपाल वास्तविक नहीं होता है, नाम मात्र का होता है और वास्तविक मुख्यमंत्री होता है। ठीक है, अब देखिए राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। याद रखिएगा प्रधानमंत्री निर्वाचित नहीं होते हैं। याद रखिएगा प्रधानमंत्री निर्वाचित नहीं होते, बल्कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। हम लोग जब लोकसभा का चुनाव होता है तो लोकसभा में जो आपके क्षेत्र से जो भी उठते हैं उनमें से किसी को भी प्रधानमंत्री नियुक्त किया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, तथा प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति होती है। ठीक है, तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है और फिर प्रधानमंत्री की सलाह पर एक मंत्री परिषद का गठन राष्ट्रपति करता है। देखिए राष्ट्रपति वित्त आयोग का भी गठन करता है, एससी एसटी आयोग, ओबीसी आयोग का गठन करता है। तो ये सब इनकी कार्यकारी शक्तियों में आते हैं। ठीक है, अगर देखिए विधायी शक्तियों में राज्यसभा जो आपका लेजिस्लेटिव पावर है राष्ट्रपति का कौन सा, तो देखिए राष्ट्रपति संसद की बैठक बुला सकता है, संसद को विघटित भी कर सकता है, सत्रावसान मतलब खत्म भी कर सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन भी कर सकता है, प्रधानमंत्री के सलाह पर राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन के बाद राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत, याद रखिएगा राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश भी जारी करता है। अगर उसे लगता है किसी भी प्रकार से कि किसी भी सदन में नियम कानून व्यवस्था सही से नहीं चल रहा तो वो उसके खिलाफ एक अध्यादेश जारी कर सकता है। राष्ट्रपति अनुच्छेद 108 याद रखिएगा, अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति एक संयुक्त अधिवेशन, राज्यसभा लोकसभा दोनों का ज्वाइंट अधिवेशन बुला सकता है और उस संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता राष्ट्रपति नहीं बल्कि लोकसभा अध्यक्ष करता है। याद रखिएगा, लोकसभा अध्यक्ष संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है, जिसको बुलाया किसके द्वारा जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 108 के तहत। अच्छा, प्रत्येक चुनाव के बाद राष्ट्रपति संसद को संबोधित करते हैं, तो ये कुछ विधायी शक्तियां हैं राष्ट्रपति की। अब फाइनेंशियल पावर भी कुछ है क्या? तो देखिए, धन विधेयक, जितने भी मनी बिल होते हैं वो राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति यानी कि पहले उसका परमिशन लेना होता है राष्ट्रपति का, उस पर सिग्नेचर राष्ट्रपति का पहले करना होता है, तभी जाकर के वो लोकसभा में पेश किया जाता है। तो धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही लोकसभा में पेश किया जाता है, ये राष्ट्रपति का वित्तीय शक्ति है। राष्ट्रपति पांच वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन करता है, ये भी राष्ट्रपति की वित्तीय शक्ति के अंदर आता है। राष्ट्रपति बजट को संसद के समक्ष रखता है, ये भी राष्ट्रपति की वित्तीय शक्ति के अंतर्गत आता है। अब देखिए, कुछ जुडिशियल पावर है, कुछ न्यायिक शक्तियां हैं राष्ट्रपति की। तो देखिए, राष्ट्रपति के न्यायिक शक्तियों में राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि बताइए सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, और ये राष्ट्रपति के जुडिशियल पावर न्यायिक शक्ति के अंतर्गत आता है और सारी की सारी शक्तियां राष्ट्रपति के अनुच्छेद तिरपन के तहत आती है। ठीक है, राज्य के उच्च न्यायालय, राज्य के हाई कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है। ठीक है, अब देखिए सैन्य शक्ति पर मिलिट्री पावर राष्ट्रपति के पास क्या क्या है? तो भारतीय राष्ट्रपति भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर होता है। देखिए राष्ट्रपति जो है तीनों सेना का, थल सेना, वायु सेना और आपका जल सेना, तीनों सेना का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होता है। वह तीनों सेना के प्रमुखों की नियुक्ति भी करता है। और राष्ट्रपति सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, याद रखिएगा पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिनका हाल ही में मृत्यु हो गया था हेलीकॉप्टर क्रैश करके। ठीक है, तो देखिए संसद की अनुमति से युद्ध की घोषणा व समाप्ति की घोषणा भी राष्ट्रपति कर सकता है, तो ये राष्ट्रपति के मिलिट्री पावर्स हैं। ठीक है, आगे देखिए कुछ इमरजेंसी पावर राष्ट्रपति को दिए गए हैं, जैसे कि वो राष्ट्रपति नेशनल इमरजेंसी लगा सकता है, किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद याद रखिएगा तीन सौ बावन से लेकर के अनुच्छेद 360 तक क्या है इमरजेंसी का प्रोविजन है संविधान में। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। ठीक है, राष्ट्रपति शासन प्रेसिडेंट रूल, और वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद 360 के तहत। तो पहले राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन और सबसे लास्ट में वित्तीय आपातकाल। ठीक है, इमरजेंसी, इकोनॉमिक इमरजेंसी। ठीक, राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रपति शासन, वित्तीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रीय आपातकाल किसके अंतर्गत? तीन सौ बावन के अंतर्गत, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। ठीक है, और वित्तीय आपातकाल 360 के अंतर्गत। अब देखिए राष्ट्रपति के पास कुछ वीटो शक्ति है। अगर वीटो शक्ति लगा दे किसी भी अधिनियम, नियम, कानून के खिलाफ, ये राष्ट्रपति अपने वीटो शक्ति का इस्तेमाल कर सकता है। इनको कुछ वीटो शक्तियां दी गई। जैसे आप जानते होंगे संयुक्त राष्ट्र में 5 वीटो शक्ति वाला पावर है। किसी भी नियम कानून को वो अगर वीटो, अगर वो परमिशन नहीं देता है उन 5 देशों में के द्वारा, तो फिर वो नियम कानून नहीं लागू होता है। तो उसी प्रकार की शक्तियां राष्ट्रपति को भी दी गई है। तो सबसे पहला है पॉकेट वीटो। देखिए कोई भी विधेयक, कोई भी विधेयक, कोई भी बिल पर निर्णय नहीं करने का मतलब उस विधेयक को लटका देगा, ठीक है। पॉकेट वीटो, अगर पॉकेट वीटो का अगर इस्तेमाल राष्ट्रपति करेगा तो किसी भी विधेयक को जब आप राष्ट्रपति को देंगे कि देखिए इस पर विचार कीजिए, तो राष्ट्रपति चाहे तो उस वीटो को, उस विधेयक को लटका सकता है, उस पर कोई भी निर्णय नहीं लेगा और अपने पॉकेट में उसे रख लेगा। तो देखिए राष्ट्रपति एक ही बार इस पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किए थे, और कौन से राष्ट्रपति, तो याद रखिएगा 1986 में राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा भारतीय डाक संशोधन अधिनियम, याद रखिएगा भारतीय डाक संशोधन अधिनियम के संदर्भ में इस पॉकेट वीटो का उन्होंने इस्तेमाल किया था। तो एक ही बार ज्ञानी जैल सिंह ने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया कि जो भारतीय डाक संशोधन अधिनियम को अपने जेब में रख लिया, इसे जेबी निषेधाधिकार भी कहा जाता है, उस पर कोई निर्णय नहीं लिया। देखिए निलंबन वीटो क्या होता है, तो किसी भी विधेयकों को, किसी भी विधेयक को आपत्ति सहित संसद में पुनर्विचार हेतु वापस भेज सकता है। कुछ ही निलंबन वीटो यह है कि अगर कोई विधेयक राष्ट्रपति के पास गया तो वो उस पर कुछ अगर आपत्ति है तो उस आपत्ति को लिख दिया और उसके बाद पुनर्विचार के लिए संसद में वापस भेज दिया जाता है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, और ये निलंबन वीटो के अंतर्गत आता है। आत्यंतिक वीटो क्या है भाई? आत्यंतिक वीटो तो विधेयक पर अपनी राय को सुरक्षित रखना, अपनी राय विधेयक पर वो नहीं दे सकता है कि हमें इस पर कुछ नहीं बोलना है, ये भी कर सकता है। तो ये तीन प्रकार के वीटो पावर राष्ट्रपति को दिए गए हैं, एक आत्यंतिक वीटो, एक निलंबन वीटो, एक पॉकेट वीटो, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए राज्यपाल अनुच्छेद, राज्यपाल अनुच्छेद 200 के तहत राज्य विधायिका के द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख सकता है, ये भी देख लीजिएगा। अब देखिए राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 123 के तहत और राज्यपाल 213 अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है। हम लोग जब राज्य विधानमंडल जब पढ़ेंगे, ठीक है, राज्य की राज्य कार्यपालिका जब देखेंगे तो वहां पर इसे पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए कहा जा रहा है कि जो राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, इस शक्ति को भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है और संसद की किसी भी सदन, दोनों सदन या एक सदन सत्र में अगर नहीं है, राष्ट्रपति को अगर ऐसा लगे कि विधि का निर्माण की, किसी भी विधि का निर्माण की तुरंत तत्काल आवश्यकता है, अगर राज्यसभा या फिर लोकसभा कोई भी सत्र में नहीं है और राष्ट्रपति को लगता है कि किसी भी नियम कानून के निर्माण की तत्काल अवस्था है, तो उस नियम कानून को लेकर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है और उस अध्यादेश की अधिकतम अवधि छह महीने की हो सकती है और संसद की मंजूरी अगर उस अध्यादेश को नहीं मिलता है तो केवल छह सप्ताह तक, याद रखिएगा। और एक है राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति, अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति है।
अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति क्षमा दे सकता है। याद रखिएगा, राष्ट्रपति निम्न अपराध के लिए कौन कौन से अपराध के लिए दोषी को क्षमा दे सकता है। एक तो संघीय विधि, यानी कि जो संघ जो कानून बनाता है उसके विरुद्ध अगर कोई व्यक्ति को दंड दिया गया है तो उसे राष्ट्रपति क्षमा दे सकता है। सैन्य न्यायालय यानी कि आर्मी कोर्ट के द्वारा, डिफेंस कोर्ट के द्वारा अगर किसी व्यक्ति को सजा दिया जाता है तो उसको भी, उसके अपराध को भी क्षमा कर सकता है। मृत्यु दंड अगर किसी को मिलता है तो राष्ट्रपति उस मृत्यु दंड को भी क्षमा दान दे सकता है। देखिए, राष्ट्रपति किसी भी दंड को पूरी तरह से माफ कर सकता है, जो कि राष्ट्रपति के क्षमा दान में आता है। राष्ट्रपति पूरी पूरी किसी भी दंड को पूरी तरह से समाप्त कर सकता है, क्षमादान में आता है। दंड को कुछ समय के लिए टाल सकता है, जिसे प्रविलंबन कहा जाता है। याद रखिएगा, राष्ट्रपति का जो क्षमादान की शक्तियों में क्षमादान पूरी तरह से माफ कर देना, दंड को कुछ समय के लिए टाल देना प्रविलंबन कहलाता है। सजा की कोई अवधि है, मान लिया बीस साल दे दिया तो उसे पांच साल कर सकता है, इसे परिहार कहा जाता है। सजा की प्रकृति को बदल सकता है, मान लिया कि मृत्यु दंड किसी को दे दिया गया है तो उसे कारावास, कठोर कारावास या आजीवन कारावास में बदल सकता है, तो सजा की प्रकृति को बदल देता है, इसे लघुकरण कहा जाता है। तो इस प्रकार की क्षमादान की शक्तियां राष्ट्रपति को दी गई हैं। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के तहत राज्यपाल को भी क्षमादान की शक्तियां हैं, याद रखिएगा, लेकिन राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने राष्ट्रपति की से रिलेटेड सारे के सारे अनुच्छेद को देख लिया, उनको क्या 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 शक्तियां दी गई हैं, उनका निर्वाचन कैसे होता है, विधायकों और सांसद का वोटों का वैल्यू कैसे देखा जाता है, ये सब हमने देखा। अब यहां पर एक टेबल दिया गया जिसमें कि 1950 से लेकर के अभी रिसेंट में जो 15 राष्ट्रपति हैं उनके नाम दिए गए हैं, देख लीजिएगा। सबसे पहला जो राष्ट्रपति है, और अगर आप कहिएगा तो एक क्लास आएगा जिसमें कि राष्ट्रपति कौन कौन से राष्ट्रपति का कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि पूछ लिया जाता है उस राष्ट्रपति से रिलेटेड, तो ये पंद्रह या बीस मिनट का वीडियो बनेगा, आप कहेंगे तभी जाकर के हम बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए, राजेंद्र प्रसाद सबसे पहले राष्ट्रपति 1950 से बासठ, दूसरे नंबर के राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन बासठ से सड़सठ, ठीक है। तो ये दो राष्ट्रपति याद रखिएगा। बाद बाकी आपको ये जो आपका प्रणब मुखर्जी, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बारहवें नंबर की राष्ट्रपति थी, ठीक है, दो हज़ार सात से बारह तक, ठीक है। उसके बाद ये प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो थी पहली महिला राष्ट्रपति, और प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न दिया गया है 2019 में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। रामनाथ कोविंद चौदहवें नंबर के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं और ये दलित राष्ट्रपति थे। अच्छा, पहले दलित राष्ट्रपति ये नहीं है, ठीक है, दूसरे दलित राष्ट्रपति हैं, याद रखिएगा। रामनाथ कोविंद जी दूसरे दलित राष्ट्र क्या बोलते हैं, राष्ट्रपति हैं। तो पहले दलित राष्ट्रपति कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और द्रौपदी मुर्मू दूसरी महिला राष्ट्रपति, द्रौपदी मुर्मू दूसरी महिला राष्ट्रपति, पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति, ठीक है, और पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति अभी अभी चुनाव में जीती है। तो ये बात है राष्ट्रपति से रिलेटेड। अब देखिएगा, अब तक राष्ट्रपति का कार्यभार संभालने के लिए देश के एकमात्र मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला। लोकसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से, ये अभी हमने ऊपर आपको बताया है। राष्ट्रपति की प्रधानमंत्री से सूचना प्राप्त करने का अधिकार अनुच्छेद अठहत्तर के तहत दिया गया है। निर्विरोध राष्ट्रपति निर्वाचित होने वाले देश के एकमात्र राष्ट्रपति हैं नीलम संजीव रेड्डी। महाभियोग के कार्यवाही अर्धन्यायिक प्रक्रिया है और भारत के कार्यपालिका का अध्यक्ष भारत का राष्ट्रपति है। तो हमने टोटल राष्ट्रपति को देख लिया है, बहुत इससे अब कोई भी क्वेश्चन आगे नहीं बढ़ेगा। भले राष्ट्रपति से रिलेटेड कुछ कुछ राष्ट्रपति हैं, जैसे पूछा जाता है कि सबसे पहला या फिर भारत का एकमात्र राष्ट्रपति, भारत का एकमात्र राष्ट्रपति जो कि मुख्य न्यायाधीश भी थे, तो न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह, ठीक है, या फिर पहले नंबर के जो दलित राष्ट्रपति वो कौन। तो इस प्रकार के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है राष्ट्रपति से रिलेटेड, अगर आप कहिएगा तो बना देंगे। बाद बाकी ये पूरा का पूरा राष्ट्रपति हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है, आप इसे देखिएगा तो इंपॉर्टेंट है, आगे के आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। हम मिलते हैं अगले क्लास में। अगर आपको पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो Pariksha हॉल 247 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं।